यहां पर मैंने 51 फंदे लिये हैं 40 फंदे 10 के मल्टिपल से लिये हैं प्लस 11 फंदे एक्स्ट्रा लिये हैं जिसमें की एक फंदा साइड में डिजाइन को विकुल करने के लिए और यहां पर मैंने 10 फंदे एस्टिच के रखे हैं दोनों साइड में दोनों साइड में एस्टिच के 10 फंदे रखे हैं आपने अपने जब भी किसी भी प्रोजेक्ट में इस डिजाइन को डालना है तो आप 10 के मल्टिपल से फंदे लेंगे प्लस त्री फंदे एक्स्रा लेंगे तो आपका ये डिजाइन अच्छे से सेट हो जाएगा एक फंदा साइड में डिजाइन को एकुल करने करिए और टू फंदे एस्टेज के होंगे ये दिखें फर्स्ट रो है और राइड साइन है हम स्टार्टिंग के हमारे फाइफ फंदे एस्टेज के हैं इनको उल्टा बना लेंगे इनको हमने दोनों साइड में उल्टा ही बनाना है ये दिखें फाइफ फंदे हमने एस्टेज के उल्टे बनाए हैं अब दिखें धागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा बनाएंगे अब यहाँ से repeat pattern start करेंगे धागा आगे करेंगे जैड डालेंगे और एक बनालेंगे फिर एक फंदा ऐसे turn करेंगे back loop से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे फिर तीन फंदे सीधे 1,2,3 फिर आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे एक फंदा सीधा बना लेंगे धागा आगे करेंगे जाड़ डालेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे यह देखे, starting case 6 फंदे छोड़कर यहां से यहां तक हमारा एक pattern complete हो गया है, इसमें हमने देखिए, जाई डाली, एक फंदा सीधा बनाया, दो फंदों का एक फंदा बनाया, तीन फंदे सीधे, दो फंदों का एक फंदा बनाया, एक फंदा सीधा जाई डाली और फिर एक फंदा सीधा बनायेंगे, फिर बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनायेंगे, तीन फंदे सीधे, 1, 2, 3, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनायेंगे, एक फंदा सीधा जाई डालेंगे, और एक फंदा सीधा बनायेंगे, लास्ट में, फाइफ फंदे ह हमारे STITCH के हैं, उल्टे बना लेंगे इनको, हर बार हम उल्टा ही बुनेंगे दोनों साइड से, row Second wrong side, इस row को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बंकर complete करेंगे। हर बार हम इसकीье रौंग side row उल्टे उल्टे फंदों के साथ ही बनाएगे। रो थर्ड, राइट साइड, स्टार्टिंग के 5 फंदे, उल्टे बनाएंगे, एस सिच के फंदे हैं, धागा पिछे करेंगे, अब देखिए, यहाँ पर एक फंदा हम सीधा बनाएंगे, यहाँ से रपीट पैटन स्टार्ट करेंगे, यह हमारा जाली वाला फंदा है, इसे स सीधा बनाएंगे, फिर थागा आगे करेंगे, चारी डालेंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा टर्न करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर एक फंदा सीधा बना लेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, चाहीड डालेंगे और दो फंदे सीधे बना लेंगे स्टार्टिंग के 6 फंदे छोड़कर यहां से यहां तक हमारा एक pattern कंप्लेट हो गया है इसमें हमने 1 फंदा सीधा बनाया, जाहीड डाली, 1 फंदा सीधा दो फंदों का एक फंदा बनाया, सेंटर का एक फंदा सीधा, फिर दो फंदों का एक फंदा बनाया, एक फंदा सीधा, चाई डाली और फिर दो फंदे सीधे बनाए हैं, फिर से पैटन पीट करेंगे, एक फंदा सीधा, चाई डालेंगे, यह दिखें, यहाँ पर हमारे पास टोटल सेंटर में तीन फंदे हो जाएंगे फिर जाई डालेंगे एक फंदा सीधा ऐसे बैक लोप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे सेंटर का एक फंदा सीधा आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे एक फंदा सीधा जाई डालेंगे अब सेंटर के ये तीन फंदे हैं जारी वाले तीनों सीधे बना लेंगे फिर जाई डालेंगे एक फंदा सीधा बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे एक फंदा सीधा आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे एक फंदा सीधा जाई डालेंगे सेंटर के तीन फंदे सीधे 1, 2, 3 जाई डालेंगे फिर से एक फंदा सीधा बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे सेंटर का एक फंदा सीधा आगे के सैट से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे एक फंदा सीधा चाही डालेंगे और दो फंदे लास्ट के सीधे बना लेंगे एस सिच के 5 फंदे उल्टे रो 5 राइट साइड स्टार्टिंग के 5 फंदे उल्टे बनाएंगे 2, 3, 4, 5 धागा पीछे करेंगे, रिपीट पैटन स्टार्ट करेंगे अब देखिए एक फंदा सीधा बनाएंगे फिर आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे चाही डालेंगे यह देखिए यह हमारे जाले वाले फंदे जो हम बढ़ा रहे थे अब इनको डिक्रीस करना स्टार्ट करेंगे चारी डालेंगे फिर एक फंदा सीधा बनाएंगे अब देखिए सेंटर में हमारी पास यहाँ पर तीन फंदे हैं अब हम तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे एक फंदा ऐसे आगे की साइड से स्लिप करेंगे इसको बिना बुने ही उतारेंगे फिर आगे की साइड से दो दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे इस लिप कियो है फंदे के उपर से असे टॉप करेंगे फिर एक फंदा सीधा बना लेंगे फिर जाई डालेंगे अब दिखिए यहाँ पर हमारे पास सेंटर के यह फाइफ फंदे हैं जाली वाले जो बड़े हुए इनको डिक्रीज करेंगे इसे उतारेंगे टर्न करेंगे बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे स्राइटिंगे फाइफ फंदे छोड़कर यहां सी यहां तक हमारा एक पैटन कम्प्रीट होगे इसमें हमने एक फंदा सीधा बनाया फिर दो फंदों का एक फंदा बनाया जाई डाली एक फंदा सीधा तीन फंदों का एक फंदा बनाया है फिर से पैटन पीट करेंगे एक एक फंदा सीधा बनाएंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, फिर तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे, ऐसे स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, इसको उपर से डॉप क पिर आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे यह दिखें जाई डालेंगे और एक फंदा सीधा फिर तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे स्लिप करेंगे आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे इसको उपर से ट्रॉप करेंगे यहाँ पर ह क्रीज होंगे फिर धागा पिछे ही रखेंगे एक फंदा सीधा जाई डालेंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे एक फंदा सीधा आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे फिर जाई डालेंगे एक फंदा सीधा तीन फंदों का एक फ यहां से रपीट पैटन स्टार्ट करेंगे आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे फिर देखें एक फंदा सीधा बना लेंगे जाली वाला फंदा था फिर जाड़ी डालेंगे और तीन फंदे सीधे बनाएंगे 1,2,3 फिर धागा आगे करेंगे जाड़ी डालेंगे एक फंदा सीधा बनाएंगे अब दिखें ये हमारे जो तीन फंदे हैं अब तीन फंदों का फिर से एक फंदा बनाएंगे इसे स्लिप करेंगे और आगे की साइड से दो फंदों का एक फंद बनाएंगे से उपपर से डॉप करेंगे और एक फंदा सीधा बना लेंगे फिर चार डालेंगे और फिर से तीन फंद सीधे यह दिखिए यहां पर हमारा यह लीफ बनना यह वाला जो लीफ है ये बनना स्टार्ट हो जाएगा और फिर से दिखिए जाइड डालेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे फिर तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे स्लिप करेंगे आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे और एक फंदा सीधा बना लेंगे जाए डालेंगे तीन फंदा सीधे फिल जाए डालेंगे और एक फंदा सीधा स्लिप करेंगे बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे और लास्ट में फाइफ फंदे उल्टे बना लेंगे रो 9 राइट साइड स्टार्टिंग के 5 फंदे उल्टे बनाएंगे 2, 3, 4, 5 धागा पिछे रपीट पैटन स्टार्ट करेंगे अब दिखे दो तीन फंदे सीधे बनाएंगे फिर जाए डालेंगे फिर से तीन फंदे सीधे 1, 2, 3 जाए डालेंगे फिर 5 फंदे सीधे 1, 2, 3, 4, 5 जाए डालेंगे यह देखिए यहाँ पर हमने जितने फंदे हैं सभी को सीधा बनाएं और इसके साइड में हमने एक एक चारी डालते हुए जाना है यह इसलिए क्यूंकि हमारी जो इसकी 7th row है उसमें यह फंदे डिक्री हो रहे हैं तो अब हमने जो फंदे नीचे डिक्रीज हुए हैं उनको complete करना है इसलिए हम एक एक जारी डालेंगे तो फिर से इसके फंदे पूरे हो जाएंगे फिर जारी डालेंगे और 3 फंदे सीधे 1, 2, 3, जारी डालेंगे 5 फंदे सीधे 1, 2, 3, 4, 5 फिर से जारी डालें तीन फंदे सीधे 1,2,3 जाएर डालेंगे फाइफ फंदे सीधे 1,2,3,4,5 जाएर डालेंगे तीन फंदे सीधे जाए डालेंगे और लास्ट में तीन फंदे सीधे बना लेंगे अब एंस्टिच के हमारे फाइफ फंदे उल्टे बनाएंगे तो टैन कम्प्लीट हो गई है और हमारा हाँ पैटन कम्प्लीट हो गया है फिर से यही टैन रो उपर हम पीट करेंगे लेकिन इसमें थोड़ा सा चिंजिस होगा अब यह वाला पैटन यहाँ पर आएगा और यह वाला पैटन यहाँ पर आएगा तो दिखें कैसे करेंगे रो 11 राइट साइड स्टार्टिंग के 5 फंदे उल्टे बनाएंगे 3, 4, 5 धागा पिछे करेंगे और पीट पैटन स्टार्ट करेंगे अब दिखें 1 और 2 दो फंदे सीथे बनाएंगे फिर आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे एक फंदा सीथा ये दिखें ये सेंटर का फंदा है इसके दोनों तरफ जाड़ डालेंगे और एक फंदा सीथा फिर जाड़ डालेंगे और एक फंदा सीथा बनाएंगे ये हमारे 5 फंदे हैं आप दिखेंगे इसे टर्न करेंगे बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे तीन फंदे सीधे फिर आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे एक फंदा सीधा जाईड डालेंगे एक फंदा सीधा यह देखिए यहाँ पर हमने दो फंदे सीधे बनाया स्टार्टिंग में फिर दो फंदों का एक फंदा बनाया एक फंदा सीधा और जायर डाली यहां से रपीट पैटन स्टार्ट करेंगे यह देखे एक फंदा सीधा बनाया फिर दो फंदों का एक फंदा बनाया तीन फंदे सीधे दो फंदों का एक फंदा सीधा जायर डाली औ और एक फंदा सीधा फिर से पैटर्न पीट करेंगे धागा आगे करेंगे जाइड डालेंगे एक फंदा सीधा बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे तीन फंदे सीधे 1 2 3 आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे एक फंदा सीधा जाइड डाल बनाएंगे, फिर तीन फंदे सीधे, वन, टू, ठी, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, और एक फंदा सीधा, फिर बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, दो फं रो 13 राइट सैड, 5 फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा पिछे करेंगे, अब दिखिए 1 फंदा सीधा बनाएंगे, आगे की साइड से 2 फंदों का 1 फंदा बना लेंगे, फिर 1 फंदा सीधा, फिर जाई डालेंगे और 2 फंदे सीधे बना लेंगे, यह देखे, स्टार्टिंग में हमने एक फंदा सीधा बनाया है, दो फंदों के एक फंदा बनाया है, एक फंदा सीधा जाई डाली और दो फंदे सीधे बनाई है, अब यहां से repeat pattern स्टार्ट करेंगे, यह देखे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, जाई डालेंगे और एक फंद के एक फंदा बनाएंगे एक फंदा सीधा जारी डालेंगे और कि को हीद्ध के दोघ्दगे ये दिखिए अब यहां सी उल्टे बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे, अब दिखिए, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, फिर धागा आगे करेंगे, जाईड डालेंगे, और यहां पर दिखिए, हमारी फाइफ फंदे जो हमने इसके जाली के करेंगे चारी डालते हुए ऐसे दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे एक फंदा सीधा फिर आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे यहां पर हमारे तीन फंदे रह जाएंगे साइड में हम एक एक चारी डालेंगे फिर एक फंदा सीधा बनाएंगे अब यह यहां पर हमारे पास तीन पंद का एकंद हैं विलिप करेंगे और आगे की साइट से दो पंद का एकंद आपना बनाएंगे इसे ऋपर से टॉप करेंगे एकंदा सीधा यहां पर हमने स्टार्टिंग में दो फंदों का एक फंदा बनाया और एक फंदा सीधा बनाया और फिर हमने देखिए यहां से यहां तक एक पैटन कंप्लीट केया है इसमें हमने जाई डाली दो फंदों का एक फंदा बनाया एक फंदा सीधा फिर दो फंदों का एक फंदा जाई डालकर बढ़ाया है और फिर एक फंदा सीधा तीन पिंदों के एक फंदा और इक फंदा सीधा ऐसे ही ये देखे यहां पर फिर से ये हमारा लीफ बनेगा, साइट में दो दो फंदे, इसके कम होंगे एक फंदा सेंट में रहेगा तो ऐसे ही सारी रो को भी कम्प्रीट करेंगे रो 17 राइट साइड स्टार्टिंग के फाइफ फंदे उल्टे बनाएंगे धागा पीछे करेंगे अब दिखे यहां पर हम दो फंदे सीधे बना लेंगे अब दिखे यहां पर हमारे यह फिर से 5 फंदे हैं जो हमने यहां पर साइड में एक एक फंदा लिक्रीज किया था फिर जाई डालेंगे और एक फंदा हम सीधा बनाएंगे अब तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे, slip करेंगे, आगे की side से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, इसे उपर से यासे drop कर देंगे, एक फंदा सीधा, फिर जाई डालेंगे, यह तीन फंदे हैं, सीधे बनाएंगे, वान, टू, ट्री, यह दिखें, starting में हमने दो फंदों का एक फंदा, तोफंदे सीध्य बनाए और फिर हमनें यहाँ जाई डाली सीधा तीन फंद का एक फंद का एक-फंद बनाएंगे तीन फंद का एक फंद बनाएंगे यह दिखे इसे उपर से डॉप कर देंगे एक फंदा सीधा चाहई डालेंगे और तीन फंदे सीधे ऐसे ही इस सारी रो को कम्प्लीट करेंगे रो नाइन्टीन राइड साइड स्टार्टिंग के फाइव फंदे उल्टे बना लेंगे धागा पीछे करेंगे अब दिखिए दो फंदे सीधे बनाएंगे इस रो में हमने कोई भी फंदा डिक्रीज नहीं करना है जाई डालते हुए एक एक फंदा बढ़ाते हुए जाएंगे 5 फंदे सीधे 2, 3, 4, 5 जाई डालेंगे फिर 3 फंदे सीधे 1, 2, 3 जाई डालेंगे 5 फंदे सीधे 1, 2, 3, 4, 5 जाई डालेंगे तीन फंदे सीधे 1, 2, 3 ऐसे ही इस सारी रो को कम्प्रीट करेंगे ये दिखे फैन रो 20 कम्प्लीट हो गई है और हमारा पैटन भी कम्प्लीट हो गया है फिर से हम इसे 1st रो से स्टार्ट करेंगे और ऐसे ही पार बार इसकी 1, 2, 20 रो रिपीट करते जाएंगे और ये पैटन बन कर इस तरह से दिखने लगेगा ये दिखिए इससे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं लेडिस कारडिगन में लेडिस जैकिट में जैंट साफ स्वेटर फुल स्वेटर में तो आप भी से बनाईए और अपने एक्सपेरियंस हम कर दोल सकते हैं